कहे जो karwachauth कहानी, दास गधेड़ी निश्चय जानी। करे एकादशी संयम सोई, karwachauth गधेरी होई। आठे साते करे कंदूरी, सो तो बने नीच घर सूरी। कबीर दास जी कहते हैं कि आन धर्म जो बन बसे, कोय करो नर नारी, गरीब दास जन दाके हों, वो जासी मतवारी। इसका मतलब ये हुआ कि धार्मिक पूजा को छोड़ के अगर कोई अन्य पूजा करता है तो वह ठीक नहीं है, और जो अन्य पूजाएं करता है वो नरक का भागी बनता है। और जो karwachauth का व्रत रखते हैं और जो उन्हें कहानी सुनाते हैं उनको चोटी पकड़कर ले जाया जाएगा, ये काल नरक में और गधे की योनि में डाले जाएंगे। जिस प्रकार देश का संचालन संविधान करता है, ठीक उसी प्रकार दुनिया का संचालन भी वेद के द्वारा होता है। अब थोड़ा वेदों के माध्यम से हम जानते हैं कि karwachauth का व्रत रखना उपयोगी है या नहीं, सही है या गलत। वेद कहता है कि व्रत करो, व्रत रखो, व्रत का पालन करो, ऐसा वेद स्पष्ट आदेश देते हैं। लेकिन कैसे व्रत करें, वेद का व्रतों से क्या तात्पर्य है? वेद अपने अर्थों को स्वयं प्रकट करता है। ved me vrat का अर्थ है, अग्ने व्रत पते व्रतम चरिष्यामि तच्छकेयम तन्मे राध्यताम ईदमहम नृतात सत्यमुपैमि। यह श्लोक ऋग्वेद का है। इसका अर्थ हुआ, हे व्रतों के पालक प्रभु, मैं व्रत धारण करूंगा, मैं उसे पूरा कर सकूं, आप मुझे ऐसी शक्ति प्रदान करें। मेरा व्रत है, मैं असत्य को छोड़कर सत्य का मार्ग अपनाऊंगा। इस मंत्र से यह तो स्पष्ट है कि किसी बुराई को छोड़कर अच्छाई को ग्रहण करने का नाम ही व्रत होता है। शरीर को सुखाने या फिर आधी रात तक जगने का नाम व्रत नहीं है। चारों वेदों में एक भी ऐसा मंत्र नहीं है जिसमें यह लिखा हो कि इस तरह के karwachauth का व्रत करने से किसी की आयु बढ़ती है, बल्कि घटती है, ऐसा मनुस्मृति में वर्णन मिलता है। पत्यौ जीवती तु या स्त्री उपवास व्रतम चरेत आयुष्यम बाधते भतुर्नरकम चैव गच्छति। जो पति के जीवित रहते भूखा मरने वाला व्रत करती है वह पति की आयु कम करती है और मरने के बाद नरक में जाती है। अब देखें आचार्य चाणक्य क्या कहते हैं। पत्यु यज्ञम बिना नारी उपोष्य व्रतचारिणी आयुष्यम हरते भर्तु सा नारी नरकम व्रजेत। अर्थात जो स्त्री पति की आज्ञा के बिना भूखा मरने वाला व्रत रखती है वह उसकी आयु घटाती है और स्वयं महान कष्ट भोगती है। कबीरदास जी ने भी स्पष्ट कहा है, राम नाम को छाड़ के राखे करवा चौथी, सो तो हवेगी सूकरी तिन्हें राम सो कोथी। जो ईश्वर के नाम को छोड़कर karwachauth का व्रत रखती हैं वह सूकरी बनेगी। जरा सोचिए, एक तो व्रत करना और उसके परिणाम स्वरूप ऐसे कष्टकारी भोग सहना, ये कहाँ की बुद्धिमत्ता है।
अतः इस तर्क शून्य, अशास्त्रीय, वेद विरुद्ध karwa chauth का त्याग करके अच्छे और सच्चे व्रतों को अपने जीवन में धारण करना चाहिए, जिसका फल, जिसका परिणाम अच्छा हो। vrat और भी हैं जो कि बहुत ही पवित्र हैं, लेकिन यह vrat इसका कोई वेद में वर्णन नहीं मिलता है। karwachauth vrat या पत्नी को गुलामी करने का एहसास दिलाने का एक जरिया होता है, एक वो दिन आता है। vrat तो बहुत से हैं, एकादशी का व्रत करें, जन्माष्टमी का व्रत रखें, रामनवमी का व्रत रखें, हनुमान जयंती का व्रत रखें, परशुराम जयंती का व्रत रखें, दिवाली में व्रत रखें, व्रत तो बहुत हैं। जरा सोचिए, किसी औरत के भूखे रहने से उसके पति की उम्र कैसे बढ़ सकती है? यह बेतुकी बातें हैं। वेदों में इसका कोई प्रमाण नहीं मिलता, वेदों में इसका कोई वर्णन नहीं मिलता, जबकि दूसरे देश नहीं मनाते। और तो और भारत में ही दक्षिण या पूरब में नहीं मनाते, लेकिन इस बात का कोई सबूत नहीं है कि इन तमाम जगहों पर पति की उम्र कम होती है और मनाने वालों के पति की उम्र ज़्यादा होती है। क्यों दोस्तों, किसी के पास कोई जवाब नहीं है। यह vrat ज़्यादातर उत्तर भारत में ही प्रचलित है, दक्षिण भारत में इसका महत्व ना के बराबर है। क्या उत्तर भारत के महिलाओं के पति की उम्र दक्षिण भारत के महिलाओं के पति से कम होती है? क्या इस व्रत को रखने से उनके पतियों की उम्र अधिक हो जाएगी? यह गुलामी के समय से लोगों द्वारा मन घड़ंत बनाया गया एक व्रत है। इसे अंधविश्वास कहें या आस्था की पराकाष्ठा, पर सच यह है कि karwachauth जैसा व्रत महिलाओं की एक मजबूरी के साथ उनको अंधविश्वास के घेरे में रखे हुए है। कुछ महिलाएं इसे आपसी प्यार का ठप्पा भी कहेंगी और साथ में यह भी बोलेंगी कि हमारे साथ पति भी यह व्रत रखते हैं, लेकिन अधिकतर महिलाओं ने इसे बिल्कुल नकार दिया है। अगर पत्नी मर जाए तो पुरुष दूसरी शादी कर लेगा, क्योंकि सारी संपत्ति पर तो व्यवहारिक अधिकार उसी को प्राप्त है। बहन बेटी मर गई तो दहेज बच जाएगा, बेटी को तो कुल को तारना नहीं है, फिर उसकी चिंता कौन करे। अगर महिलाओं को अपने सदियों से घरों में कैद करके रख के आपने उनकी चिंतन शक्ति को कुंद कर दिया है, तो क्या अब आपका यह दायित्व तो नहीं बनता कि उनको इस कुंदन चिंतन से आज़ादी दे? क्या आज के युग में सब पति पत्नी व्रता हैं? आज की अधिकतर महिलाओं की ज़िंदगी घरेलू हिंसा के साथ चल रही है, जिसमें उनके पतियों का हाथ है। ऐसी महिलाओं को karwachauth का व्रत रखना कैसा रहेगा? भारत का पुरुष प्रधान समाज केवल नारी से ही सब कुछ उम्मीद करता है, परंतु नारी का सम्मान करना कब सीखेगा?